Hello children, good evening. स्वागत है आपके अपने स्कूल के चैनल में। एक क्वेश्चन जीके का है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन सब है, वन टू एट तक सारे सब्जेक्ट में से लिया गया है। इस क्वेश्चन को याद करना है, कोशिश करना कि याद हो जाए, बार बार लिख के किताब कॉपी पे। चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है क्या, who was the first chief justice of India. Question क्या है, who was the first chief justice of India, मतलब भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे। ऑप्शन फर्स्ट में क्या, शंकर गुरु, ऑप्शन बी में सुकुमार सेन, ऑप्शन सी में हीरालाल जे कानिया, ऑप्शन डी में सी वी रमन। क्वेश्चन क्या है, who was the first chief justice of India. आप लोग इसका आंसर सोच के नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए अपना, सबको लिखना आंसर सही या गलत हो, जिससे किसी भी तरह से आंसर देना है। कोई इसमें ये नहीं है कि प्राइज मिल रहा है गलत उसे उत्तर पे पनिशमेंट मिल रहा है। अपना आंसर देते जाइएगा, गलत सही मिला लीजिएगा। तो आप लोग को समय मिल गया, हम इसका आंसर बताते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number C, Hiralal J Kania. First chief justice of India कौन है, हीरालाल जे कानिया थे। अगला क्वेश्चन है question number two, what was the name of the first nuclear reactor of India. क्या है question, what was the name of the first nuclear reactor of India. Bharat का प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम क्या था। ऑप्शन ए में क्या है, अप्सरा, ऑप्शन बी में पृथ्वी, ऑप्शन सी में विक्रम, ऑप्शन डी में आकाश। इसका आंसर आप लोग सोचिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर आप लोग दीजिए। इसका आंसर हो जाएगा option number A, Apsara. India का फर्स्ट परमाणु रिएक्टर का क्या नाम था, अप्सरा। अगला क्वेश्चन है question number third, when do we celebrated celebrated world environment day. क्या है question, when do we celebrated world environment day. हम लोग वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब मनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण दिवस। ऑप्शन ए में फाइव जून है, फिफ्थ जून, ऑप्शन बी में twenty one April, option C में twenty two March, option third में है फिफ्टीन जून। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर क्या होगा, option number A fifth June, five June. World environment day कब मनाया जाता है, कब सेलिब्रेट किया जाता है, फिफ्थ जून को, फाइव जून को। अगला क्वेश्चन है question number four, Which is the first newspaper of India? India का फर्स्ट न्यूज़पेपर क्या था? विट वाज हो जाएगा यहाँ। तो ऑप्शन ए में क्या है? द हिंदू, ऑप्शन बी में the Bengal gazette, option C में राइजिंग सन, ऑप्शन डी में नील दर्पण। इसका आंसर सोचिए आप लोग। फर्स्ट क्या है option? The Hindu, option B, A में ऑप्शन में है क्या? द हिंदू, ऑप्शन बी में the Bengal gazette, option C में राइजिंग सन, ऑप्शन डी में नील दर्पण। ये जो क्वेश्चन है क्लास वन टू एट तक, वन से लेके एट तक के बच्चों के लिए है, सीनियर क्लास के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग को सबको याद करना है, इसको ज़रूरी है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? First newspaper of India क्या था? The Bengal Gazette. Bengal Gazette first newspaper of India. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव है, who was the first election commissioner of India? क्या है question? Who was the first election election commissioner of India? Bharat के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? चुनाव आयुक्त कौन थे भारत के प्रथम? ऑप्शन ए में क्या है? सुकुमार सेन, ऑप्शन बी में जी वी मावलंकर, ऑप्शन सी में सी राजगोपालचारी, ऑप्शन डी में रविंद्रनाथ टैगोर। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सोचिए आप लोग, आंसर लिखिए, कुछ भी आंसर देना, ए बी सी डी चारों में से अगर नहीं मालूम फिर भी कुछ दे देना है आंसर, अपना नॉलेज मालूम हो जाएगा क्या है, तुक्का ही मारना है, तुक्का ही लगाना है, तुक्का ही लगाइए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सही answer option number A Sukumar Sen. First election commissioner कौन थे? सुकुमार सेन। अगला क्वेश्चन है question number six, which scientist was the first awarded by Nobel prize? कौन से वैज्ञानिक थे जिनको फर्स्ट नोबेल प्राइज मिला था? नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम वैज्ञानिक भारत के कौन थे? ठीक है, साइंटिस्ट में किनको मिला था सबसे पहले प्राइज? ऑप्शन ए में क्या है? जगदीश चंद्र बसु, ऑप्शन बी में A P J Abdul Kalam, option C में C V Raman, option D में न्यूटन। इसका आंसर देना है आप लोग को। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सही आंसर क्या है इसका? Option number C, C V Raman, Chandrasekhar Venkata Raman. अगला क्वेश्चन है question number seven, when do we celebrated world teachers day? क्या है question? When do we celebrated world teacher day? अंतर्राष्ट्रीय टीचर डे हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं? ऑप्शन ए में फाइव सितंबर है, ऑप्शन बी में फाइव अक्टूबर है, ऑप्शन सी में सेकंड अक्टूबर है, ऑप्शन डी में एट दिसंबर है। इसका आंसर क्या हो जाएगा?
अपना आंसर देना है इसमें, दीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, fifth October. Five October को वर्ल्ड टीचर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय टीचर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है फाइव अक्टूबर को। अब फाइव सितंबर के इंडिया मनाया जाता है टीचर्स डे, जो राधा कृष्ण सर्वपल्ली राधा कृष्ण के जन्मदिन पर हम लोग स्कूल वगैरह में मनाते हैं फिफ्थ सितंबर को। अब फिफ्थ अक्टूबर को क्या होता है, पूरे वर्ल्ड में टीचर डे, टीचर्स डे मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है question number eight, which is the biggest flower of the world. संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? Biggest, biggest flower of the world कौन है इनमें से सबसे बड़ा फूल? ऑप्शन में क्या है, रेफेसिया, ऑप्शन बी में डहेलिया, ऑप्शन सी में सनफ्लावर, ऑप्शन डी में लोटस। इसका आंसर क्या हो जाएगा सोचिए आप लोग, ये तो आप लोग जानते ही होंगे, टू क्लास के जीके में ही पढ़ना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number A rafflesia, option number A सबसे बड़ा फूल होता है और बहुत ही बदबूदार होता है, खुशबू वाला फूल नहीं होता है, बदबू वाला फूल होता है, सबसे बड़ा होता है फूल है केवल। अब उसके आंसर अगला क्वेश्चन है question number nine, where is Dal lake located. क्या है, डल लेक कहाँ है, डल झील कहाँ है, किस राज्य में है? ऑप्शन ए में जम्मू कश्मीर, ऑप्शन बी में उड़ीसा, ऑप्शन सी में मणिपुर, ऑप्शन डी, डी में उत्तराखंड। तो डल लेक कहाँ है, ये भी सिंपल क्वेश्चन है आप लोग के लिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number A Jammu Kashmir. मीठे पानी की झील है जो ताजे पानी की। डल लेक कहाँ है ये, जम्मू कश्मीर में। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है question number ten, which planet is also known as twin sister of, twins यहाँ हो जाएगा ट्विन सिस्टर ऑफ अर्थ, मतलब कौन सा ग्रह पृथ्वी की जुड़वा बहन के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए में क्या है, सैटर्न, ऑप्शन बी में मार्स, ऑप्शन सी में वेनस, ऑप्शन डी में जुपिटर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सोचिए आप लोग, ये क्वेश्चन ही पढ़ा हुआ है, आसान सा क्वेश्चन जूनियर क्लास के लिए है, टू क्लास के थ्री क्लास के बुक में जीके में पढ़ना है। तो which planet is also known as the twin sister of earth, यहाँ एस हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए में Saturn, option B Mars, option C में वेनस, ऑप्शन डी में जुपिटर। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वेनस। पृथ्वी की जुड़वा बहन किसको कहते हैं, शुक्र को कहते हैं। इसके अलावा मॉर्निंग स्टार, सांझ का तारा, सुबह का तारा, सबसे सुंदर तारा, सुंदरता की देवी का तारा, सब किसको कहा जाता है, शुक्र को ही कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है question number eleven, which is the first film of India. Bharat का सबसे पहला फिल्म कौन था, फर्स्ट फिल्म ऑफ इंडिया।
भारत का सबसे प्रथम मूवी कौन था? ऑप्शन ए में झांसी की रानी, ऑप्शन बी में राजा हरिश्चंद्र, ऑप्शन सी मुगले आजम, ऑप्शन डी आलम आरा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये भी क्वेश्चन जानते ही होंगे आप लोग। इसका क्या होगा आंसर? ये मूक था, बिना आवाज़ का फिल्म था। सबसे पहला जो सिनेमा बना था, मूवी बना था, उसमें आवाज़ नहीं हो पाया था, बिना आवाज़ का मूवी था वो। तो इसका आंसर मूक फिल्म बोलते हैं इसको। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Raja Harishchandra, option number B. First film of India क्या था? राजा हरिश्चंद्र। अगला क्वेश्चन है question number twelve, who was the first winner of Jnanpith prize? Jnanpith पुरस्कार पाने वाले पहले कौन थे प्रतिभागी इसमें से? सबसे पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार किनको मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में मिलता है। ऑप्शन ए में क्या है? Sukumar Sen, option B Mahadevi Verma, option C Ramdhari Singh Dinkar, option D Shri Shankar Kurup. इसका आंसर क्या हो जाएगा बताइए आप लोग, लिखिए कमेंट में अपना आंसर। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सही answer option number D Shri Shankar Kurup. Shri Shankar Kurup को फर्स्ट ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किनको मिला था? श्री शंकर कुरूप को। अगला क्वेश्चन है question number thirteen, which country is also known as the lake of country या लेक ऑफ टाउन? झीलों का शहर या झीलों का देश किस शहर को कहा जाता है? ऑप्शन ए में स्विट्जरलैंड है, option B Scotland, option C में यूएसए, ऑप्शन डी में फिनलैंड। क्या है question? The lake of country या लेक ऑफ टाउन, झीलों का शहर या झीलों का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? कौन सा देश जाना जाता है झीलों के शहर के नाम से? जिसका आंसर क्या हो जाएगा? सही answer option number D Finland. इसलिए धीरे धीरे मिल रहा है आंसर, आप लोग की अपना आंसर दे सकते हैं। इसका आंसर क्या होता है? झीलों का शहर किसको कहते हैं? फिनलैंड को कहते हैं। अगला क्वेश्चन है question number fourteen, which is the smallest river in the world? संसार का सबसे, संसार में सबसे छोटी नदी कौन सी है? सबसे बड़ी नदी हम लोग पढ़े नाइल, नाइल रिवर है, नील नदी। लेकिन संसार की सबसे छोटी नदी कौन सी है? ऑप्शन ए में है अमेजन रिवर, ऑप्शन बी में गंगा रिवर, ऑप्शन सी में डेन्यूब रिवर, ऑप्शन डी में डी रिवर। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सबसे छोटी नदी स्मॉलेस्ट रिवर कौन है वर्ल्ड का? Option A Amazon river, B में गंगा रिवर, सी में डेन्यूब रिवर, डी में डी रिवर, ऑप्शन डी में डी रिवर ही है। तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? डी रिवर, डी नदी। कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए में है ये डी नदी है, जो संसार की सबसे छोटी नदी है।
अगला क्वेश्चन है question fifteen, famous slogan do or die is given by. जो प्रसिद्ध जो नारा है डू और डाई, करो या मरो, किनके द्वारा दिया गया है? डू और डाई, करो या मरो, किन्होंने कहा था, किनका नारा है? ऑप्शन ए में Mahatma Gandhi, option B Subhash Chandra Bose, option C Lal Bahadur Shastri, option D Jawaharlal Nehru. इसका आंसर आप लोग बताइए। आंसर आप लोग लिखते जाइए, कुछ ना कुछ जरूर आता होगा इसमें से। जूनियर क्लास के वन लेके सिक्स फोर फाइव सबको आता होगा। अपना आंसर आप लोग दीजिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। आपके आंसर के अनुसार मालूम पड़ेगा कितना कौन घर में पढ़ रहे हैं। आंसर देना ही है प्लीज सबको। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, Mahatma Gandhi. Bharat छोड़ो आंदोलन जब किए थे 1942 में, 1942 में, तो उसमें नारा दिए थे डू और डाई, करो या मरो। डू और डाई का स्लोगन कौन दिए थे? महात्मा गांधी का स्लोगन था। अगला क्वेश्चन है question number sixteen, which country has longest border line in the world. क्या है? संसार में सबसे लंबी सीमा रेखा वाली वाला देश कौन सा है? संसार में किस देश का सीमा रेखा सबसे लंबा है, सबसे लंबी है सीमा रेखा, बाउंड्री लाइन? ऑप्शन ए में क्या है? Canada, option B Singapore, option C में चाइना, ऑप्शन डी में जिब्राल्टर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Canada. Canada जो देश है, कनाडा कंट्री है, उसकी सीमा रेखा सबसे ज़्यादा लंबी है संसार में। क्या है? किसका longest border line in the world कौन है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option A Canada. अगला क्वेश्चन है question number sixteen, which country है the smallest border line in the world. इसके पहले हम लोग क्या पढ़े? बिगेस्ट, और इसके अभी क्या है? स्मॉलेस्ट बॉर्डर लाइन, सबसे छोटी सीमा रेखा किस देश की है वर्ल्ड में? ऑप्शन ए में क्या है? वेटिकन सिटी, ऑप्शन बी में जापान, ऑप्शन सी में जिब्राल्टर, ऑप्शन डी में इंडिया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बता सकते हैं आप लोग? चलिए हम बताते हैं इसका आंसर क्या है। Option number C Gibraltar. किस देश की सीमा रेखा बाउंड्री लाइन सबसे छोटी है, स्मॉलेस्ट बाउंड्री लाइन किस देश की है? जिब्राल्टर की। और बिगेस्ट बाउंड्री लाइन किसकी है? तो कनाडा की। अगला क्वेश्चन है question number eighteen, which is the childhood name was Dayanand Saraswati. Dayanand Saraswati जो आर्य समाज के संस्थापक थे, उनके बचपन का नाम क्या था? दयानंद सरस्वती का बचपन का नाम या मूल नाम क्या था उनका? ऑप्शन ए में क्या है? दयाशंकर, हिंदी किताब में है, टू क्लास थ्री क्लास में ही है पढ़ने के लिए, थ्री में।
पढ़े होंगे जो फोर में गए हैं वो। तो ऑप्शन क्या है, क्वेश्चन क्या है? Childhood name was Dayanand Saraswati, which is the, which is the, यहाँ एक ही दिया होगा, which is the childhood name was Dayanand Saraswati. Option A में दयाशंकर, ऑप्शन बी में नरेंद्र दत्त, ऑप्शन सी में मूल शंकर, ऑप्शन डी में सिद्धार्थ। जिसका आंसर क्या हो जाएगा? चाइल्डहुड नेम बचपन का नाम, दयानंद सरस्वती के बचपन का नाम क्या था, मूल नाम? ऑप्शन नंबर, इसका सही क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी मूल शंकर। मूल शंकर अलग होगा, मूल शंकर अलग हो जाएगा। तो दयानंद सरस्वती के बचपन का नाम क्या था? मूल शंकर था। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला question, question number 19, what was the childhood name of Swami Vivekananda? और स्वामी दयानंद सरस्वती का पढ़े, ये स्वामी विवेकानंद का है। स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम क्या था? Childhood name of Swami Vivekananda. Option A में नरेंद्र दत्त, ऑप्शन बी में मोहन दत्त, ऑप्शन सी में मदन लाल, ऑप्शन डी में केशव। ये आप लोग सब जानते होंगे, बाकी सब तीनों ऑप्शन ऐसी है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Narendra Dutt. Narendra Dutt किनके बचपन का नाम था? स्वामी विवेकानंद का। सही आंसर क्या हो? Childhood name, what was the childhood name of Swami Vivekananda? तो क्या हो जाएगा answer? Option number A Narendra Dutt. अगला क्वेश्चन है question number 20, who wrote Ramcharit Manas? Ramcharit Manas जो राम की जीवन कथा है भगवान राम की, उसको कौन लिखे हैं? ऑप्शन ए में है तुलसीदास, ऑप्शन बी में कालिदास, ऑप्शन सी में सूरदास, ऑप्शन डी में वाल्मीकि। वाल्मीकि क्या लिखे हैं? वाल्मीकि को आदि कवि कहा जाता है। और आदि काव्य के कौन लिखे हैं? रामायण। आदि काव्य रामायण वो भी राम जी की जीवनी है, उसको लिखे हैं, रामायण को लिखे हैं वाल्मीकि। लेकिन यहाँ क्या है, रामचरितमानस को कौन लिखे हैं? कालिदास बहुत सारे ग्रंथ लिखे हैं, इनका सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ अभिज्ञान शाकुंतलम है, भारत का शेक्सपियर को कहा जाता है। सूरदास भगवान कृष्ण की लीला का वर्णन किए हैं। तो रामचरितमानस कौन लिखे हैं? इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Tulsidas. Who wrote Ramcharitmanas? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तुलसीदास। तुलसीदास क्या लिखे हैं? रामचरितमानस लिखे हैं। वाल्मीकि जी लिखे हैं रामायण। अगला क्वेश्चन है question number 21, what is the number of Purana? पुराणों की संख्या कितनी है? वेद पुराण पर वेद कितने हैं? 4, वेदांग 6 हैं, उपनिषद 108 हैं। तो पुराण की संख्या कितनी है इसमें से? ऑप्शन ए में क्या है? 18, ऑप्शन बी में 16, ऑप्शन सी में 15, ऑप्शन डी में 19। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर ऑफ पुराण, पुराण की संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए 18। पुराण कितने हैं? 18। अगला क्वेश्चन है question number 22, what is the national motto of India? Bharat का राष्ट्रीय वाक्य है जो क्या है? ऑप्शन ए में सत्यम शिवम सुंदरम, ऑप्शन बी में क्या है? तमसो मा ज्योतिर्गमय। ऑप्शन सी में असतो मा सद्गमय। ऑप्शन डी में सत्यमेव जयते। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? What was the national motto of India? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बताइए आप लोग, ये सब जानते हैं जो मुंडक उपनिषद से लिया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सत्यमेव जयते। भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह जो है नेशनल कैपिटल उस पर लिखा रहता है सत्यमेव जयते नेशनल मोटो ऑफ इंडिया है। What is the national motto of India? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सत्यमेव जयते। अगला क्वेश्चन है question number 22, which is the largest animal of the earth? पृथ्वी का सबसे बड़ा जीव जानवर कौन सा है, या जंतु या जानवर जो भी है कौन सा है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट में क्या है? Blue whale. Option number A में ब्लू व्हेल है, ऑप्शन बी में एलिफेंट, ऑप्शन सी में हिपोपोटामस, ऑप्शन डी में giraffe. The largest animal of the earth क्या है ये सब जानते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एलिफेंट क्या है? थल का है, थल मतलब भूमि का, और पृथ्वी का जल थल सब मिला करके, मतलब स्थल का और जल का टोटल सब मिला करके हवा सब सबसे बड़ा कौन है? तो ब्लू व्हेल है। ये हाथी से बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। अगला क्वेश्चन है question number 24, when did the first world war begin? First world war कब स्टार्ट हुआ था? ऑप्शन ए में क्या है? 1914, ऑप्शन बी में 1915, ऑप्शन, ऑप्शन सी में 1919, ऑप्शन डी में 1920। दो वर्ल्ड वार हो चुका है। ऑप्शन ए क्या है? फर्स्ट वर्ल्ड वार का है। तो फर्स्ट वर्ल्ड वार कब स्टार्ट हुआ था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A 1914। First, first world war कब हुआ? 1914 हुआ था। अगला क्वेश्चन है who is also known as Punjab Kesari? Punjab Kesari के नाम से कौन जाने जाते हैं? पंजाब केसरी किनको कहा जाता है? ऑप्शन ए में क्या है? श्री कृष्ण सिंह, ऑप्शन बी में लाला लाजपत राय, ऑप्शन सी में सरदार पटेल, ऑप्शन डी में गुरु गोविंद सिंह। पंजाब केसरी, केसरी मतलब सिंह होता है, शेर, पंजाब का शेर किनको कहा जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? श्री कृष्ण सिंह को क्या कहते हैं? बिहार केसरी, बिहार का शेर। जो श्री कृष्ण सिंह कौन थे? बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री थे, इनको बिहार केसरी कहा जाता है। तो पंजाब केसरी कौन है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B Lala Lajpat Rai. Lala Lajpat Rai को पंजाब केसरी कहा जाता है। वीडियो देखने के धन्यवाद। आप लोग पूरा वीडियो को पढ़िए, याद कीजिए। Thank you.